नमस्कार दोस्तों, ASB NEWS INDIA के डिजिटल पैनल आपके अपने फेसबुक page, YouTube channel amrish baliyan पर आप सबका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। सॉरी, भारतीय जनता मजदूर संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष Shant Kumar Jatav जी आज हमारे साथ में मौजूद हैं। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय स्तर पर भी ये पदाधिकारी रहे हैं और आरएसएस में भी इनका अच्छा खासा प्रभाव रहा है। Shant Kumar Jatav जी, चूँकि मुजफ्फरनगर के आ, लोगों के लिए आपका परिचय थोड़ा नया है, थोड़ा अपने बारे में आप, आप विस्तार से बताएं।
मेरा नाम शांत प्रकाश जाटव है और भारतीय जनता मजदूर संघ का मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ। भारतीय जनता मजदूर संघ श्रमिकों के कल्याण के लिए काम कर रही है, उनके वेलफेयर के लिए हम पूरे देश में काम कर रहे हैं। जो योजनाएँ सरकार की श्रमिकों के कल्याण के लिए आती हैं, वो पहले क्या था कि पचासी परसेंट वो खाली जाती थी और पंद्रह परसेंट का ही लाभ उन लोगों तक पहुँच पाता था। हम लोग सशक्त प्रहरी के रूप में काम कर रहे हैं। सभी योजनाएँ जिसके लिए बनी हैं उस ज़रूरतमंद तक पहुँचे, उसका जाति और धर्म देख करके नहीं, उसकी ज़रूरत देख करके। वर्तमान में योगी सरकार ने उत्तर प्रदेश में जो समिट किया है, जो मोदी सरकार के सहयोग से अभी हमने पिछले दिनों देखा, उसमें लगभग 33 लाख करोड़ रुपया विदेशी और भारतीय इन्वेस्टर्स जो हैं वो उत्तर प्रदेश में लगाने वाले हैं। जाहिर सी बात है कि वो पैसा जब भारत में, उत्तर प्रदेश में आएगा, वो हर ज़िले में वो पैसा जो है वो लगाया जाएगा और उस पैसे से जो यहाँ पे इंडस्ट्रीज डेवलप होंगी, उन इंडस्ट्रीज को हमारे ही श्रमिक जो दूसरे प्रदेशों में जाकर के मजदूरी करने के लिए मजबूर हैं, छोटे-छोटे कमरों में रह कर के, किराए पे रह कर के वो लोग वहाँ पर जाकर के मजदूरी करते हैं, वो लोग अब अपने ही शहर में जो इंडस्ट्री डेवलप होंगी उसमें कर्म, कर्मी के रूप में भी काम करेंगे, साथ ही साथ वो व्यापार भी कर पाएँगे। और जाहिर सी बात है कि उससे जो रोजगार यहाँ पर पैदा होंगे, व्यापार पैदा होगा, तो प्रदेश की प्रगति होगी। बहुत बड़ा कार्यक्रम अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने योगी जी के नेतृत्व में किया है और उसका सबको लाभ मिले। मेरे वॉलंटियर्स इस चीज़ की चिंता करेंगे ताकि जो योजनाएँ उत्तर प्रदेश में आने वाले समय में काबिज होने वाली हैं, उसका जो है शत प्रतिशत लाभ जरूरतमंद तक पहुंचे।
तो आपका संगठन प्रदेश सरकार की जो नीतियां है, केंद्र सरकार की जो नीतियां हैं, मोदी योगी की जो डबल इंजन की सरकार कही जाती है, आपको लगता है कि सारी नीतियां मजदूर जो तबका है, श्रमिक तबका है, उसके हित में है?
देखिए, कोई भी सरकार कोई भी योजना लाती है वो नागरिकों के अपलिफ्टमेंट के लिए लाती है। जाहिर सी बात है कि वर्तमान में हम जिस स्थिति में थे पिछले 2017 चुनाव से पहले, हम उसे बहुत बेहतर स्थिति में हैं और आने वाले दिनों में जिस तरीके से ये समिट हुआ है और विदेशी भारतीय निवेशक यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, उन्हें उन्हें भी भरोसा हुआ है कि अब उत्तर प्रदेश उत्तम प्रदेश बन चुका है, यहाँ पर अराजकता खत्म हो गई है, जो माफियाओं का राज हुआ करता था वो खत्म हो गया है। जाहिर सी बात है वो यहाँ पर अच्छा इन्वेस्ट करेंगे और उसका लाभ जो है संपूर्ण वर्ग को मिलेगा, संपूर्ण समाज को मिलेगा, यहाँ के नागरिकों को मिलेगा।
आपका भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस से किस तरीके से जुड़ाव है और आप दोनों संगठनों में किन पदों पर है, थोड़ा उसके बारे में बताइए।
देखिए, मैं वर्तमान में भारतीय जनता मजदूर संघ का राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में काम कर रहा हूँ। मैं भारतीय जनता पार्टी में राष्ट्रीय स्तर पर 2003 से कार्यकारिणी में सदस्य भी रहा हूँ, प्रशिक्षण प्रभारी भी रहा हूँ और प्रशिक्षण विभाग में अखिल भारतीय स्तर पर सदस्य भी रहा। 2009 से 2012 तक उत्तर प्रदेश का प्रभारी रहने का भी मुझे मौका मिला। इस कारण से मैं उत्तर प्रदेश के लगभग सभी जिले से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। तमाम लोग जो हैं जो मेरे साथ में जुड़े हैं, आज हमारे इस संगठन को पूरा सहयोग दे रहे हैं और वो सहयोग जो है, जाहिर सी बात है, ये जो राष्ट्रवादी सरकार इस वक्त में देश में काम कर रही है उसको मजबूत करने का कार्य करेगी।
सर, मैं आज आपका ट्विटर हैंडल देख रहा था तो एक ट्वीट आपका काफ़ी वायरल हुआ जिसमें आपने कहा कि दलित समाज को जो आरक्षण होना चाहिए जाति के आधार पर नहीं, जरूरत के आधार पर। और दूसरी चीज़ उसमें आपने कही कि जो आ, सक्षम लोग हैं, बड़े अधिकारी हैं या बड़े पॉलिटिशियन हैं, वो अपने लिए आरक्षण की मांग करते हैं, उनके जो सहायक है उनके लिए आरक्षण की मांग नहीं करते। तो इस आरक्षण को आप, चूंकि आप खुद भी आप दलित समाज के बड़े चेहरे हैं, किस तरीके से देखते हैं?
मैं दलित नहीं हूँ, मैं दुर्भाग्य से उस अनुसूची में सदस्य हूँ। मेरी जाति उस अनुसूची में आती है जो अनुसूचित जातियों की सूची बनी हुई है। 1935 में जो सर सर्वप्रथम ये अनुसूची बनी उसमें चार सौ उनतीस जातियां शेड्यूल कास्ट उन्होंने खुद को घोषित किया। उसके बाद जो मेरी जाति है वो उस समय इस सूची में नहीं थी। 1950 में जो कॉन्स्टिट्यूशन बना उसमें पाँच सौ तिरानवे जातियां उस अनुसूची में शामिल हुई, जिसमें दुर्भाग्य से मेरी भी जाति जाटव जाति जो है वो भी शेड्यूल में आई। और आज 2023 में वो जातियां बढ़कर के पाँच सौ तिरानवे से बारह सौ अड़तीस हो चुकी हैं। मैं अचंभे में हूँ कि 1950 में जो कॉन्स्टिट्यूशन बना उसमें अनुच्छेद 17 में स्पष्ट कहा गया कि क्लॉज 17 कहता है कि अस्पृश्यता का उन्मूलन कर दिया गया है।
अब अस्पृश्यता जघन्य अपराध होगी। जब अस्पृश्यता का उन्मूलन कर दिया गया है तो ज़ाहिर सी बात है कि ये जातियाँ अस्पृश्य नहीं हैं। ये कहीं ना कहीं आ, सत्ता के लोभ और वोट के लालच में ही इन जातियों को इसमें शामिल किया गया है। और चूँकि इसके पीछे मंशा बहुत स्पष्ट क्लियर नहीं है और जो लोग अपने आप को अस्पृश्य कह कर के आरक्षण मांगते हैं वो इस श्रेणी में सही मायने में आते भी नहीं हैं। जो आईएएस है, पीसीएस है, डॉक्टर है, इंजीनियर है, धनाढ्य है, वो अपने आप को अस्पृश्य कहकर के आरक्षण का लाभ ले रहा है। तो कहीं ना कहीं इस पर अब समीक्षा की आवश्यकता है और जरूरतमंद को वो आरक्षण मिले। इस विषय को लेकर के मैंने 2015 में एक मुहिम शुरू की कि हमें आरक्षण जरूरतमंद को दिया जाना चाहिए जो वाकई उसका नीडी है, किसी की जाति या धर्म को देख करके नहीं। तो ये मुहिम मैंने छेड़ी, पूरे देश भर में उसकी प्रशंसा भी हुई और मुझे लगता है कि आने वाले समय में अगर सर्व समाज इस चीज़ के लिए तैयार होगा तो इस पर भी कुछ ना कुछ अच्छे निर्णय लिए जाएंगे ताकि समाज जो है वो एक बराबर हो, किसी को जाति और धर्म के आधार पर तोलना ठीक नहीं है।
आपका स्पष्ट मत है कि आरक्षण जातिगत आधार पर ना होकर जरूरत के आधार पर होना चाहिए।
कोई भी सुविधा जरूरतमंद को मिलनी चाहिए, जाति या धर्म देख करके नहीं।
तो आप चूंकि आप BJP से जुड़े हुए हैं, आरएसएस से जुड़े हुए हैं, तो क्या आपने पार्टी के स्तर पर या संगठन के स्तर पर भी इसको, इस मुद्दे को उठाने का प्रयास किया?
देखिए, मैं अपना पक्ष रखने के लिए आज़ाद हूँ, स्वतंत्र हूँ और यहाँ पर जो भी पार्टी या जो भी आ, कोई सरकार या संगठन अगर उसको उचित समझेंगे तो उसके ऊपर कोई ना कोई निर्णय लेंगे।
तो ये थे भारतीय जनता मजदूर संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष Shant Kumar Jatav जी, जिनका कहना है कि आरक्षण जातिगत आधार पर नहीं, जरूरत के आधार पर होना चाहिए।